देखो ये क्वेश्चन हमें करना है। A B C three events हैं, पी ए मालूम है, पी बी पी सी मालूम है, P of A intersection B मालूम है, P of A intersection B मालूम है, तीनों का इंटरसेक्शन मालूम है। और दिया गया है कि probability of A union B union C greater equal to 0.75, तो probability of B intersection C इस इंटरवल में लाई करेगा, ये हमको प्रूफ करना है। मतलब हमको ये शो करना है कि probability of B intersection C जो है ये 0.23 से ग्रेटर होगा और 0.48 से लेस होगा, ऐसा हमें यहाँ पर प्रूफ करना है, ध्यान दो। ठीक है, ये बात हमें प्रूफ करनी है। और ठीक है, देखो क्या होगा इसमें, हमें ये रिजल्ट अपना मालूम है कि probability of A union B union C बराबर P A plus P B plus P C minus A intersection B minus देखो बी इंटरसेक्शन सी और माइनस ए इंटरसेक्शन सी और plus A intersection B intersection C, है ना। ये बात हमें देखो यहां पर मालूम है। देखो सबकी वैल्यू रखो, probability of A union B union C, P A, P A है 0.3, पी बी है 0.4 और पी सी है 0.8। ए इंटरसेक्शन बी देखो है 0.08 और ए देखो बी इंटरसेक्शन सी को प्रूफ करना है कि वो इसमें लाई करेगा, तो उसको वैसे ही रखो और ए इंटरसेक्शन सी है 0.28 प्लस तीनों का इंटरसेक्शन है 0.09। ठीक है, देखो अब यहां पर जरा ध्यान दो, ये हो गया A union B union C, है ना। देखो ये 0.7 तो हो गया 1.5, तीनों को प्लस करोगे तो 1.5। ठीक, अच्छा इन दोनों को अगर हम प्लस करें, इन दोनों को देखो, सॉरी ये माइनस है और ये प्लस है, तो देखो ये कुल, देखो इन तीनों का सम किया तो ये आ गया ऐसे। अब इसका और इसका प्लस करोगे तो ये प्लस का आएगा 0.01 और माइनस 0.28 और माइनस बी इंटरसेक्शन सी, देखो ऐसा ये आ गया। ठीक है, अब जरा इन तीनों को प्लस माइनस करो आपस में, देखो ये हो गया 1.5 और 0.01, तो 15.1, ठीक है। और 1.51 में से 0.28 करना है माइनस, ठीक है, तो ये 1.23 बचेगा, है ना। तो देखो P of A union B union C बचेगा, है ना, कितना बोलो 1.23, 1.23 और minus probability of B intersection C, देखो ऐसा ये बचेगा। अब देखो ध्यान दो यहां पर कि actually probability of A union B union C दिया गया है ग्रेटर इक्वल टू 0.75, लेकिन ये लेसर इक्वल टू 1 होगा। देखो ऐसा है, कोई भी PROBABILITY हो वो सैंपल स्पेस की PROBABILITY से हमेशा कम ही होगी, और सैंपल स्पेस की PROBABILITY क्या होती है 1, तो कोई भी PROBABILITY हो वो हमेशा 1 से कम ही रहती है। हाँ, 1 के बराबर भी हो सकती है। 1 के बराबर कब होगी? जब ए सैंपल स्पेस के ही बराबर हो जाए, है ना। तो ये बात हमें मालूम होगी कि जो PROBABILITY होती है वो हमेशा 0 और 1 के बीच में रहती है, है ना। चाहे एक कोई भी इवेंट हो, कोई भी इवेंट हो, उसकी PROBABILITY हमेशा 0 और 1 के बीच में रहेगी। PROBABILITY 0 होने का मतलब वो इवेंट पॉसिबल नहीं है, इम्पॉसिबल इवेंट है वो। और PROBABILITY 1 होने का मतलब वो सैंपल स्पेस के बराबर हो गया तो उसको सर्टेन इवेंट भी कहते हैं। तो ये बात ध्यान देना, किसी भी इवेंट की जो PROBABILITY है वो हमेशा 0 और 1 के बीच में रहती है, हमेशा, ठीक है। तो अगर PROBABILITY 0 के बराबर हो गई तो हम कहते हैं ये इवेंट पॉसिबल नहीं है, इसको इम्पॉसिबल इवेंट कहते हैं। और अगर PROBABILITY 1 के बराबर हो गई तो उसको हम सर्टेन इवेंट कहते हैं। तो इसीलिए देखो जो हमारा यूनियन है इसकी PROBABILITY हमेशा 0.75 और 1 के बीच में रहेगी, इस बात पे हमेशा ध्यान दो, ठीक है। अब देखो क्या होगा यहां से कि A union B union C ये दिया गया है, लेकिन ये अपनी तरफ से लिखा लेसर इक्वल टू 1 वाला केस। इसकी देखो वैल्यू ये है, देखो इसकी वैल्यू लिखे 0.75 लेसर इक्वल टू, देखो इसकी जगह लिखे 1.23 minus P of B intersection C lesser equal to 1, ठीक।
अब देखो ये 1.23 माइनस कर दो तो माइनस one point two three plus zero point seven five और minus P of B intersection C, और यहाँ पर भी देखो 1.23 को माइनस कर दो, ठीक है। देखो इसमें से इसको माइनस करोगे तो क्या बचेगा, देखो ये बचेगा माइनस का 0.48 और ये माइनस का बी इंटरसेक्शन सी, और देखो ये बचेगा माइनस का 0.23। अब अगर हम माइनस से मल्टीप्लाई कर दें सबको तो ये इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी, 0.23 हो जाएगा और ये 0.48 हो जाएगा। ये हमने देखो प्रूफ कर दिया। और यहाँ पर ये क्लोज कर लो, क्लोज इंटरवल, यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा वो क्लोज इंटरवल की फॉर्म में आएगा, ध्यान दो, है ना। तो ये हमने देखो इनइक्वालिटी की हेल्प से, बस यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात ये ध्यान रखना कि ये ग्रेटर इक्वल टू 0.75 दिया गया, उसको लेसर इक्वल टू 1 हमने अपनी तरफ से बनाया। और A union B union C की देखो जो वैल्यू है वो यहाँ पर रखी और इसको तीनों तरफ माइनस कर दिया, और उसके बाद फिर हमने क्या किया, माइनस से मल्टीप्लाई किया तो इनइक्वालिटी चेंज हो गई, ये प्लस हो गया और देखो ये प्लस हो गया। यही हमारे क्वेश्चन का देखो आंसर आ गया, प्रूफ हो गया जो हमें प्रूफ करना था, है ना। तो अच्छा क्वेश्चन है ये, इनइक्वालिटी को देखो हमने PROBABILITY में भी यहाँ पर यूज़ कर दिया। लिखो सब बच्चे जल्दी से इसको।